हेलो दोस्तों मैं हूं ममता आई टी वर्ल के टेक टिप्स में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज हम बात करेंगे डे टू डे लाइफ में होने वाले इस्तमाल जीमेल के बारे में जी हां सही सुना आपने जीमेल अपनी यूजर्स की सिक्योर्टी को ध्यान में रखते हु Facebook Cambridge Analytica मामने के बाद खास तोर पर ऐसे फीचर्स पर ध्यान दिया जा रहा है जिनमें यूजर्स की सुरक्षा पर काम किया जाए इसी सिलसले में जीमेल आने वाले समय में खुद डिलीट होने वाले मेल ला सकता है Proton Mail की तरश पर काम करने वाले इस मेल में रिसीवर देखने के निश्चित समय बाद इमेल अपने आप डिलीट हो जाएंगे इस नए फीचर से दो तरह की रहात मिलेगी पहली बात ये है कि इमेल में अपने आप डिलीट होने के फीचर से इन बॉक्स में फाल्तू के मेल कम हो जाएंगे दूसरा यूजर को निजी जानकारी रखने वाले इमेल से छुटकारा मिल जाएगा या फीचर प्रोटॉन मेल की तरह काम करेगा जो अपने आप थोड़े समय के बाद गायब हो जाएंगे एक रिपोर्ट में कहा गया है कि सर्च इंजन एक और फीचर पर काम कर रही जिसे कॉन्फिडेंशियल मोट कहा जा रहा है इससे यूजर अपने इमेल को पढ़ने वालों की संख्या सीमीट कर सकेंगे इस तरह के इमेल को फारवर्ड डाउनलोड या प्रिंट नहीं किया जा सकेगा इतना ही नहीं जीमेल अपने नए अपडेशन में नए फीचर ला सकता है अपडेट के बाद जीमेल एक नए लुक में देखने को मिलेगा सबसे पहले बात करें तो इसमें एड होने वाला है स्नूज यूजर्स किसी भी नए मेल को स्नूज कर सकेंगे ये फीचर बिल्कुल अलाम की तरह काम करेगा इस फीचर की मदद से स्नूज किये गए मेल को कुछ दिर बाद इन बॉक्स में शो करने लगेगा इस फीचर के कारण यूजर्स उन इमेल को इन बॉक्स से हटा सकेंगे जिनका रिप्लाइ वे तुरंत नहीं दे सकते हैं नए अपडेट के बाद आईफोन वा एंडियोड की यूजर्स अपने जीमेल में आटो रिप्लाइ का आप्शन एक्टिवेट कर सकेंगे नए अपडेट में यूजर्स को एप्स तक पहुँचने के लिए अपना जीमेल बंद नहीं करना पड़ेगा बलकि यूजर्स जीमेल से जी सूट तक आसानी से पहुँच सकेंगे इस अपडेट के बाद यूजर्स को मेल का जवाब देने के लिए टाइप करने की ज़रत नहीं होगी जीमेल यूजर्स को थैंक्यू लेट्स गो जैसे जवाब प्री टाइप्ट आप्शन में मिलेंगे तो ये थे आज की हमारे टैक टिप्स आगे की टैक टिप्स के लिए हमारे साथ जुड़े रहे हमारा चैनल लाइक करें सब्सक्राइब करें ताकि आपको समय समय पर हमारे वीडियोज मिलते रहें